हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा टॉपिक है body fluids and blood. Last class में हमने कवर किया था joints के बारे में, टाइप्स ऑफ joints के बारे में। आज हम कवर करने वाले हैं body fluids के बारे में और blood की basic knowledge को पढ़ते हैं। तो body fluid होता क्या है? बॉडी के अंदर जितना भी fluid है, जैसे fluid मीन्स जैसे वाटर और सॉल्यूट जो कि उसमें डिजॉल्व है, वो सारा क्या आएगा, बॉडी का fluid कहलाएगा। The water and dissolve solute throughout the body constitute the body fluid. Body fluid के अंदर जो वाटर है और वाटर में मिला हुआ जो सॉल्यूट है वो सारा बॉडी का fluid कहलाएगा। अब हम बात करते हैं blood की। Blood के अंदर दो चीज़ें होती हैं, मेनली plasma और फॉर्म्ड एलिमेंट्स। Plasma में जो होता है वो होता है amino acids, nitrogenous waste, nutrients, electrolytes, gases और प्रोटीन्स। प्रोटीन्स में वो एल्बुमिन्स ये सब होते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट्स जो होते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट जो मिलकर बनता है वो तीन चीज़ों को मिलकर बनता है, leucocytes, platelets, erythrocytes, means RBC, platelets and WBC. जो ल्यूकोसाइट्स हैं इसके अंदर ये दो में डिवाइडेड है, ग्रेनुलोसाइट्स और ए ग्रेनुलोसाइट्स। जो ग्रेनुलोसाइट्स होती हैं इसके अंदर न्यूट्रोफिल्स आती हैं, बेसोफिल्स आती हैं और इजिनोफिल्स आती हैं। ए ग्रेनुलोसाइट्स में लिम्फोसाइट्स आते हैं और मोनोसाइट्स आते हैं। अगर हम एडल्ट्स की बात करें तो एडल्ट्स की बॉडी में जो blood होता है वो अप्रॉक्सीमेटली 5 लीटर तक होता है। अगर हम blood की पीएच की बात करें तो ये स्लाइटली एल्कलाइन होता है। इसकी जो पीएच होती है वो स्लाइटली एल्कलाइन होती है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।